कार सादक मेरे मन के विकार मेरा कोई करम ऐसा उलट ना हो जावे जिससे मेरे योग की प्राप्ती में बादा आ जावे जब वे प्राप्त हो जाता है अब उसे शांती हो जाती है शांती कैसे प्राप्त हुई करम करने से प्राप्त हुई किसान को भी कड़ी मेहनत करनी पड़ क्योंकि अभीष्ट पदार्त की जो चाह मन में लिए हुए था वै पूरन हो गए साधन शील को तो हम सब साधन शील हैं साधन शील को तो करम करने ही चाहिए ये नित करम हमारा ससंग स्वाध्याय नामका जाब ध्यान की लीनता की ले अवस्ता में प्रियतन शील होना ध्यान में प्रियतन शील होना ये अवश्यक है ध्यान नहीं लगा इसकी चिंता साध को नहीं होती चिंता उनको करनी चाहिए जो प्रियतन शील ही नहीं है सादन शील को तो करम करने ही चाहिए ये हमारे जो सादन है और करम योग में सादनों द्वारा स्थिर्था लाभ हो जाने पर शांती स्वेम प्राप्त हो जाती है जब अपने इश्ट की प्राप्ती हो गई जब वै एक दूसरे के सामने हो जाए तो मन शांत हो जाता है सब भूल जाएगा किस परकार नींद का त्या किया किस परकार प्रातैकाल ब्रम बेला में वै उठा किस परकार कैसी भी अवस्ता अंधेरी तुफान रितू परिवर्तन मार्ग में रुकावट नहीं हुए अब उसको शांत क्यो लक्ष की प्राप्ती हो गई शांती करम करने का परिणाम है बिना करम किये बिना प्रियतन किये ना तो लक्ष की प्राप्ती होगी और जब तक लक्श की प्राप्ति नहीं होगी तो शांती नहीं होगी तो करम नियम पूरवक साधना के परतेक मानव को करते रहना चाहिए इसके लिए गुरू महराज ने अपने परवचने में कहा था अपनी साधना में शिरी स्वामी जी महराज के यह शब्द है साधना में एक मन होकर योगा रूड कौन है योगा रूड जो इस पत पर उस योग पर चलने वाला उसके चिन भी आगे जाके वर्नन हो जावेंगे अरजुन पूछेगा क्योंकि अगर उसको खिताब दिया जा रहा है योगा रूड के नाम से पुकारा जा रहा है तो उसने क्या क्या छोड दिया किस-किस चीज का त्या किया जिसे उसे ये खिताब प्राप्थ हुआ और किस-किस सादन को उसने अपनाया क्योंकि भगवान ने कहा जो एक मन से मेरी सादना करने लगते हैं वैं मुझे प्रिये हैं और मुझे को प्राप्थ करते हैं उसके लक्षन कैसे होंगे उसने क्या त्या किया और किस चीज को अपनाया जिससे वैं प्रमात्मा का प्यारा हुआ गुरु महराई ने कहा वैं योगा रूड कहलावेगा वैं भगवान की क्रिपा का पातर बन जावेगा और अगर सादन संपन ना भी हो पावे अपने प्रारब्द करम के कारण वैं नश्ट ना होकर उन्नत लोकों में जावेगा उन्नत घरानों में पहुँचे जावे बुद्धी मंत योगियों के कुल वैं ग्रह में जनम लेगा सादना एक मन होकर लगना चाहिए एक गुरू एक इश्ट योगा रूड के लिए योग की प्राप्ती के लिए उस ब्रह्म की प्राप्ती के लिए आज यहां गए कल वहां गए आज यह सादन किया कल को दूसरा सादन किया वै योग की प्राप्ती नहीं कर पाएगा त्यागी अब करम योगी भी वै होगा अब त्यागी भी वै होगा क्या त्याग करेगा विबचारनी भक्ती त्याग करेगा स्थान स्थान पर नहीं भटकेगा ये तो त्याग हो जावेगा उसका कर्म योगी क्या होगा वही व्यक्ति त्यागी होकर कर्म योगी हो जाएगा एक इश्ट की और पूरी निश्ठा पूरा विश्वास त्याग क्या किया आज एक सादन किया, कल दूसरा किया नाम योग पर वैय योगा रूड नहीं हो पाएगा इस से भगवान स्वेम डॉक्टर बन जाते हैं महराज के शब्द हैं ये जो इस चीज का त्याक कर दे विवचारनी भक्ती, भटकना बंद कर दे अब उसके अंदर जो दुर्बलताएं हैं वासनाएं हैं प्रियतंशील है वै वै बादक बन रही हैं गुरू महराज ने कहा अब जब तूने अपने अंदर स्थिर्ता पैदा कर ली तेरे लिए वै परमेश्वर आप वैद बन जावेगा डॉक्टर बन जावेगा ये तेरे मानस और आंत्रिक रोग स्वेम दूर करने लगेगा किन को करने लगेगा जिनका लक्ष हो जावेगा आत्मा को पवित्तर बनाने का लक्ष अब उसका नाम का अभ्यास फली भूत गुरुदेव क्रिपासे और श्री राम क्रिपासे योग के उंचे पद पर चड़ना चाहने वाले मनंशील मुनी के लिए अब उसके करम और उसकी बाग डोर परमेश्वर श्री राम अपने हाथ में ले ले वेंगे योगा रूड के प्रती गुरु महराज ने इस परकार से वर्नन किया परसंग लंबा है प्रंतु समय पूरा हो गया आज बुद्वार इस समय भीतर अखंजाप अरंभ हो जाएगा जो साइंकाल तक चलेगा ओम नमो भगवते वासु देवाई नमा सरवर्शन देवाई नमा